MEDIA EXAMS के इस प्लेटफॉर्म पर मैं harishankar soni आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि CUET PG और यूजी के जो रिजल्ट्स हैं वो कब आएंगे। काफ़ी सारे लोग प्रॉब्लम में भी फंस रखे हैं कि भाई जो रिजल्ट्स हैं कुछ यूनिवर्सिटीज़ के आ चुके हैं, फाइनल रिजल्ट आ चुका है, एडमिशन लेना है, फ़ीस देनी है, अब फ़ीस दें कि नहीं दें, रिफ़ंड में फिर दिक्कत होती है। ठीक है, पर्टिकुलर डेट दी भी है यूजीसी ने, सबको नोटिफाई भी किया, लेकिन यूजीसी के नोटिफिकेशन बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ ठीक तरीके से फॉलो नहीं करती। रिफ़ंड टाइम पे देगी भी तो इतना मतलब कि आपसे आपको परेशान कर करके देगी, ठीक है, या किसी तरह का फॉल्ट निकाल देगी कि नहीं इस हिसाब से जो है रिफ़ंड नहीं इशू होगा। काफ़ी सारी दिक्कतें जो है रिफ़ंड लेने में फिर होती है अगर आपने कहीं एडमिशन ले लिया तो। और एडमिशन लेना ज़रूरी उनके लिए हो जाता है जिसका एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया था। और पैटर्न में भी आपको पता है कि हर साल बदलाव आते रहते हैं, तो कोई भी नहीं कह सकता कि मेरा एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया था, कुछ लोगों को छोड़ के, ठीक है। तो मैक्सिमम लोग इस तरह की प्रॉब्लम्स में हैं, ठीक है। तो एक इंफॉर्मेशन वीडियो है और आपका डिसीजन ठीक तरीके से आप ले पाएँ, उन सब चीज़ों पे मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, ठीक है। पहले तो सारा सीन देख लेते हैं कि हुआ क्या है और क्या हो सकता है, क्या इन्फॉर्मेशन आ रही है। पहले देखो कि CUET UG पर भी होता है, पीजी पर भी होता है। जो CUET UG level पे होता है वो 21 मई से 23 जून तक हुआ था, ठीक है, और उसकी प्रोविजनल आंसर की आ गई है। और उसके बाद आपको पता है कि प्रोविजनल आंसर की में दिक्कतें भी बहुत हुई थी, तो उसके बाद फाइनल आंसर की जो आती है वो भी आ गई है, ठीक है। तो यूजी सीयूईटी की जो है प्रोविजनल आंसर की भी आ गई, उसके बाद चैलेंज करने के लिए टाइम भी दे दिया उन्होंने, और उसके बाद रिवाइज्ड यानी कि फाइनल आंसर की भी आ गई, लेकिन उसका फाइनल रिजल्ट जिसे हम स्कोर कार्ड कहते हैं वो अभी तक नहीं आया है। वो कब तक आएगा वीडियो में आगे देखेंगे, ठीक है। और पीजी का एग्जाम जो है, ठीक है, एक बार मैं आपको डेट्स यहाँ पे अच्छे से बता देता हूँ। यूजी लेवल के जो एग्जाम है 21 मई से 23 जून तक सारे हुए, जित-, जिनका भी रीशेड्यूल हुआ, जो भी हुआ, सब कुछ करके 23 जून तक सारे एग्जाम यूजी सीईटी के कंप्लीट हुए। सेम एज पीजी लेवल पे जो एग्जाम कंप्लीट हुए वो 30 जून तक कंप्लीट हुए। जैसे कि COQP17 है MASS COMMUNICATION का, ये 10 जून को भी हुआ और उसके बाद 25 जून को भी हुआ, दो एग्जाम्स हुए, ठीक है। तो ऐसे करके जो है सारा सब कुछ पीजी लेवल पे, आ, 30 जून तक हुआ, ठीक है। प्रोविजनल आंसर की जैसा कि मैंने कहा कि आ गई है, जो कि 29 जून को आई थी। पीजी लेवल की हो सकता है कि आज मैं आठ, 8 जुलाई को ही वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ हो सकता है कि 8 जुलाई तक इसकी वी-, आ, जो है आज आ जाए, ठीक है। प्रोविजनल आंसर की निकाल सकते हैं पहले, कोई ज़रूरी नहीं है कि, आ, अभी नहीं निकालें या कुछ ऐसा कारण नहीं है, या सोर्सेज ये नहीं कह रहे हैं कि प्रोविजनल आंसर की भी नहीं आ सकती पीजी की, तो पीजी की प्रोविजनल आंसर की आजकल में आ सकती है, ठीक है। पहली बात आपने यहाँ से नोट कर ली। फाइनल आंसर की भी अगर हम बात करें तो इसकी तो आ चुकी है, 3 जुलाई तक आ, आ गई थी। और इसकी हम बात करें तो जितना टाइम लगता है आप चैलेंज करते हो और करते हो तो 12 जुलाई तक फाइनल आंसर की का काम हो जाएगा, अगर 8 जुलाई को आता है तो।
प्रोविजनल आंसर की आती है तो, ठीक है। फाइनल स्कोर कार्ड अगर हम बात करें तो दोस्तों खबर चल रही है ये, ठीक है, ये ये आज दैनिक जागरण में खबर छपी है जिसमें सोर्सेस के हवाले से बताया गया है कि 15 जुलाई तक जो है, 15 जुलाई तक जो है यहाँ पे रिजल्ट आपका आएगा। किसका? यूजी वालों का, ठीक है, जिसकी वजह से बहुत दिक्कतें होगी। हालांकि आपको पता है, मैंने अभी बताया प्रोविजनल और फाइनल आंसर की आ गई है, उसके बाद ये खबर दैनिक जागरण में छपी है, ठीक है। तो ये अगर खबर को हम सही माने, इस शॉर्ट्स को हम सही माने तो 15 जुलाई तक ये जा सकता है, जबकि फाइनल आंसर की का काम 3 जुलाई तक हो चुका है। इसके बावजूद जो है, क्योंकि एक नॉर्मलाइजेशन वगैरह भी करना होता है, काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती है या दूसरे काम भी हो सकते हैं, पीजी लेवल का भी काम हो सकता है। क्या कारण है असल में क्यों ये देरी होगी, और देरी हो ही चुकी है ना, 3 जुलाई तक जब फाइनल आंसर की आ गई है तो फाइनल रिजल्ट अभी तक नहीं निकला, ठीक है। तो ये क्यों नहीं निकला है, ठीक है, तो अभी कह रहे हैं कि टाइम लगेगा, किस वजह से टाइम लगेगा इसके बारे में मेरे पास कुछ खास जानकारी नहीं है, लेकिन इस खबर के हिसाब से ये है। और ऐसे करके हम पी, पीजी लेवल की भी बात करें, अगर सही समय पर प्रोविजनल आंसर की इसका आगे का सब कुछ सही चलता है तो इसमें भी जो है काफ़ी टाइम लग के 15 से हो सकता है मैक्सिमम ये लेट होते होते 20 जुलाई भी चला जाए, ठीक है। और एक बार के लिए मैं आपको बता दूं, और मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि अगर आपका स्कोर कार्ड आ गया, पहली चीज़ क्या है इसमें NTA से क्या काम खत्म हो रहा है, स्कोर कार्ड के बाद में काम खत्म हो रहा है। स्कोर कार्ड आ गया मान लो कि आपका 15 जुलाई को, ठीक है, और उसके बाद डेटा जाता है किसके पास, पर्टिकुलर डेडिकेटेडली जो भी यूनिवर्सिटीज़ इसमें जुड़ी हुई थी उसके पास जाता है, जिसमें 4 से 5 दिन का टाइम लग जाता है, तो वो हो गया आपका 20 जुलाई। उसके बाद वहाँ पे जो है यूनिवर्सिटीज़ में अपने काउंसलिंग के फॉर्म निकलेंगे, काउंसलिंग का फॉर्म भी जो है 5 से 7 दिन निकलता है, ठीक है। तो ऐसे करके आप मान के चलो कि 27 जुलाई तक हो गया। तो जुलाई एंड में कहीं आपको जाके पता चल रहा है कि उस यूनिवर्सिटी में जिसके लिए आपने ये सीयूईटी दिया है, फाइनल लिस्ट में आपका नाम आया कि नहीं आया, ये देखने और ये कंफर्म करने के लिए जुलाई लास्ट तक आपको जो है वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तब जाके जो है कहीं ना कहीं ये चीज़ें होगी। और अभी भी ये जुलाई लास्ट तक भी आपको तब पता चलेगा जब ये टाइम पे हो जाएगा, 15 जुलाई तक भी आ जाएगा तो, ठीक है। और पीजी वालों का अगर और लेट हुआ तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो आप टाइम कैलकुलेट कर लो कि इस स्कोर कार्ड आने के बाद में भी 4-5 दिन लग जाते हैं डेटा ट्रांसफ़र होने में, फिर काउंसलिंग के फॉर्म स्टार्ट होने में, काउंसलिंग का फॉर्म ओपन रहता है, उसके बाद जो है मेरिट लिस्ट आती है, ठीक है। तो उन सब चीज़ों में भी जो है आगे टाइम लगेगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया कि देखो प्रोविजनल आंसर की पीजी की नहीं आई है, यूजी की आ गई है, इसका सारा सब कुछ हो चुका है। पीजी का तो अभी तक एग्ज़ाम होने के बाद कुछ भी नहीं आया। बस ये जो मैं डेट आपको बता रहा हूँ, ठीक है, इसमें आ सकता है आज 8 जुलाई की इवनिंग तक भी हो सकता है कि प्रोविजनल आंसर की का नोटिफिकेशन ही आ जाए कम से कम। और आज आना चाहिए था क्योंकि 8 दिन कंप्लीट हो रहे हैं पूरे के पूरे, सारे एग्जाम्स कंप्लीट होने के बाद 8 दिन कंप्लीट हो रहे हैं, तो प्रोविजनल आंसर की जारी की जा सकती है क्योंकि जब पेपर बना है तो उसकी आंसर की भी उसी समय बनी है। तो प्रोविजनल आंसर की देके और उसका जो चैलेंज करने वाला जो सिस्टम है वो तो कम से कम एनटीए को अभी से ओपन कर देना चाहिए, ठीक है। तो ये इस वीडियो में कुछ खास जानकारी मैं आपके लिए लेके आया था, ये खबर मैंने आपको बताई है, ठीक है। फ़िलहाल कुछ दो तीन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें, ठीक है, कि अपना डिसीजन जितना लास्ट तक आप जाके ले सकते हैं, ठीक है। मतलब कि एमसीयू में हम मान लेते हैं कि माखनलाल चतुर्वेदी का भी निकला हुआ है, 8 जुलाई आज लास्ट डेट है वहाँ फीस सबमिट करने की, तो आप 8 जुलाई की इवनिंग तक थोड़ा सा वेट कर सकते हैं कि क्या पता रिजल्ट आ जाए, ठीक है, क्या पता कुछ ऐसी चीज़ पता चल जाए जिससे आपका डिसीजन बदलने वाला हो, क्योंकि यहाँ पे डिसीजन में अगर हम जल्दबाजी करेंगे तो फिर दिक्कत भी हो सकती है, ठीक है। तो आराम से सोच समझ के अपना निर्णय लें कि इस यूनिवर्सिटी में जाना है, आ, फीस के हिसाब से वो आपको सूट करती है कि नहीं करती है, वहाँ की पढ़ाई के हिसाब से आपका माइंडसेट है कि नहीं है, बहुत सी चीज़ें जो हैं आराम से देख के जाएं। हर यूनिवर्सिटी का प्रोस्पेक्टस ज़रूर देखें, हर यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है वो आप खुद से ज़रूर चेक करते रहें और काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे Telegram Channel पे मौजूद है, आप प्लीज़ वहाँ पर जो है विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much, all the best.